दोस्तों जय जहार मेरा आम तिलक है और मेरी इस यूटूब चैनल तिलक में कुलोक्स में आप सभी का एक नवड़ी को साथ स्वागत है तो दोस्तों आज मैं आप लोग को ले के जा रहा हूँ गरिया बंजीला घटा रानी जत्माई दिखाने के लिए तो वीडियो में बने रहना और साथी साथ अगर आप मेरे चैनल में नव हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब सेयर जरूर कर देना आप लोग अब राजेंपे और राजेंपे एक मोड है वहां से मैं निकल रहा हूँ जहां पर लिखा हुआ है जत्माई जाने का रास्ता और बीच में देख लेजिए अब अगल बगरनों पर खेत खार है और यह सिंगल रोड है जो आप लोग को सिधा सिधा जत्माई घटारानी लेखे जाएगी और यह यहां पर मुड़ना है आप लोग को दोस्तों मैं जहां पर मूड़ना है मैं उसी का रास्ता मैं दिखा रहा हूँ बांकि सिंगल सिंगल रोड है कोई भड़कने वाली बात नहीं है तो चलते हैं दोस्तों घटारानी है वो जब मंदिर से 7 क्यूंटर की दूरी पर इस्थिद है और एक बहुत बड़ा जहरना है वहाँ पर मंदिर तो है दोस्तों लेकिन जहरना भी वहाँ पर है और दोस्तों यह नवरात्य के समय में बहुत ही सुंदर विशेश रूप से यहाँ पर दरशन के लिए तैमिस करने के लिए यहां पर आते हैं तो उसे बहुत हमारे चतिजगर पर गवरो टाइप कर है और बहुत थीक सुंदर है और अगल बगल पुरा घना जंगल है और उसके बीच में है दोस्तों यह जहरना है ना है यह बीच में यह वाटर फाल है जोकी काफिस सुनदर है और मैं आप लोग निकानब के लिए लेकर जा रहा रहा हूं और गौक बता देता हो कहां से आप लोग को कहां किया किया दिस्टेंस है का तो यह सबस्तर से लगबक करें can IS this time के दूरी मतलब दूरी पर है और दुर के आने जाने में कोई परसानी नहीं होगी आप लोग को बस मिफी मिल जाएगा टेक्सी भी मिल जाएगा और ट्रेन का भी स्विधा है तो दोस्तों यह हम लोग यहां से आप लोग को मुड़ना है यह देख लिजे क्योंकि मैं आप लोग को घटारानी लेके जा रहा हूं जंगल बगर में फुल जंगल है तो चलते हैं दोस्तों आप लोग को दिखाते हैं मैं भी बहुत ज्यादे एक्साइटेड हूं देखने के लिए और वैसे तो मैं एक दो बार यहां पर आ चुका हूं लेकिन दोस्तों कैमरा लेके फर्स टाइम है मेरा तो चलते हैं फुल पहले मुझे नाना भी है क्योंकि मैं घर से सुबा से निकला हूं बिना ना है और यह हम लोग पहुंच गया हैं और यहां पर बाइक आगे लेके जाता हूं क्योंकि बाइक यहां पर बहुत दूर है तो बाइक आके मैं पार्किन करूंगा दोस्तों यह सब दुकान जो आते हैं कि यह मैं इस आते हैं कि यह मैं भाइक पायर कर देता हूं उसके बातों चलते हैं आप लोगो और लोग कोkor पर दिखाना है कि क्या है यहां पर और यह पी लिखा हुआ है घटारानी पहुच मार्ग मा घटारानी यहां पर यहां से हम लोग चलते हैं सीड़ी है नीचे उतरने का और भाईया को मैं हेलमेट दे दिया हूँ यहां पर रख दिया हूँ दोस्तों बाइक में घूमने का मज़ा ही कुछ और रहता है कार और बाइक जो है ना वो ट्रेवल के लिए बहुत अच्छा होता है कई आसवाच जाने के लिए अगर दूर जाते हैं तो हम लोग को ट्रेन का ही सहारा या फिर फ्लाइट का सहारा लेड़ा पड़ता है लेकिन दोस्तों यह दूर जारा दूर नहीं है तो मैं बाइक से ही आया हूं देखते हैं आप लोग को भी रिखाते हैं यहां पे बहुत नीच्छा है यह लग चालिस फिर नीच्छा है और वह दिख रहे हैं खुबसूरत सजहरना वही वाटर फॉल है और दिखो इधर पर जंगल भी आप लोग को नजार आ रहा होगा काफी घना जंगल है दोस्तों और यह 36 गर कर गवरा होए कि यहां पे घना जंगल भी है पहाड इलाका है फुली पहाड है और नीचे में चलते हैं खुबसूरत नजारा देखने के लिए आप लोग को दिखाने के लिए मैं भी बहुत विसबरी से इंतिजार कर रहा हूँ आप लोग को भी दिखाना है देखो कितना खुबसूरत नजा रहा है यह दोस्तर मेरा पहली बार है जो मैं फीर्स टेम है मैं अब लोग को दिखा रहा हूँ मतलब waterfall का जो मज़ा लेना है फास्ट टैम में आ रहा हूं क्योंकि बच्छपन में आया था तो काफी मतलब जब मैं आया था उस टैम में को उतना पता नहीं था इसके सब चीछ के बारे में कि waterfall इसको बूलते हैं या फिर नहते हैं यहाँ पर नहाने का permission है हम लोग को तो यह काफी अच्छी बात है नीचे चलते हैं और आप लोग को दिखाते हैं चलते हैं दोस्तों यह दोस्तों मंदीर है उपर मैं आप लोग को बाद में इसको मैं दिखाऊंगा सबसे पहली जो waterfall ह उसको देखना है हम लोग को तो यहाँ से भी आप लोग को दिखा देता हूं फिर नीचे चलता हूं देख लिजिए बहुत ही खुबसूरत है बहुत ही खुबसूरत है दोस्तों जबी भी आप लोग भी यहाँ पर आयेगा और इसपीक्नी की spot का मज़े लिजेगा काफी खुब सkee्ण पिकनीक है और यहां दोस्तों खाने पिने का रहने का सबका विवश्था आप लोगों मिलेगा और अब चलते हैं यह दोस्तों पंडिजित का रहने का इस्थान है और यह लोग मैं सुबा का टाइम आया हूँ तो भीड नहीं है अभी क्योंकि मैं दोस्तों सुबा से निकल गया था लगभग छह बज़े घर से निकल गया था और यहां पे मैं मुझे 4 घंटा लगा यहां पर आने तक मैं दूर्ग से आया हूँ और 4 घंटा यहां पर मुझे दोस्तों रुपते हुए रूप मतलब कोई-कोई जगा रूपा हूँ तो 4 घंटा लगा है बाकी 2-3 घंटा में पहुँच जाता लेकिन का है चाय नासता खाना यह सब चीज भ करता है तो उस कारण से ये चार घंटा मुझे लग गया है दोस्तों मैं 6 बज़े से निकला हूं और 10 बज़ यहां पर टच हो गया हूं मतलब यहां पर मैं पहुच गया हूं तो देख लिजे नाने का तुम मन है मैं थोड़ा देर बार ना हूंगा और नाने का वीडियो मैं स और जहरने का तो क्या कहना यार यहां पर मतलब कोई भी आएगा तो जाने का मन नहीं करेगा नहाने के बीना मतलब नहाने के बीना यहां पर कोई जाएगा है नहीं इतना खुबसूरत है पास में मगर कैबरा में पानी पानी प्रूफ आला रहता है वाटर प्रूफ जैसे लोग को नेचे से लेके जाता और दिखाता कि क्या घुर्जब नजारा फिर दोस्तों को दीख तो रहा होगा कि इतना खुब्सूरत है और माघाटा रानी जहरना में प्यान लिखा है वहाँ पर आड़े चलते हैं आप लोगको दिखाते हैं तर और क्या है इधार भी चलते हैं ये बजरंग बली भगवान है जै बजरंग बली जै सिर्राम आप सभी को मनों कामना पूर्णा करे आप लोग दोस्तों घर से आप लोग बेख सकते हैं और ये निय वर्ष है और नया वर्ष हमें दोस्तों आप लोग यहां पे पिक्निक मनाने के लिए आ सकते हो और ठन का मौसा में और ही बहुत ही सुन्दर लगता है आने पे जाने पे सुबह से निकल जाएगा इसकारपियों लेके और यहां पे इंजॉयमेंट जो है वो कर लिजेगा खाने पीने का समान या फिर रहने का समान सब लेके यहां पे पिक्निक मनाने आप लोग आ सकते हो और यह सीव संकर शिवलिंग भगवान भागवान सीव भगवान है हरहर महादेव स्री सिवा नमस्तु अब्यम चलते हैं आगे अगे और क्या है देखते हैं दोस्तों यह साइद कुल देवी है यहां पे क्या सारदा भवानी माता है आगे चलते हैं अपलों को दिखाते हैं यहां पे दोस्तों पेंटी मिंटीं हो रहा है साइद हाँ पेंटी मिंटीं हो रहा है यहां पे और बगल में बजंग बली भगवान है और सी भगवान है अं प्रफन कर दीजे फिर आगे आप लोग को दिखाते हैं क्या है दोस्तों यहां पर बगल में तोरेंगा जलासा भी है वो भी पीखनी की स्पोर्ट है और इसके जस्पीछे जत्मई का मंदिर है और दोस्तों मैं आप लोग को एक चीछ बता जेता हूं कि जत्मई और घटारान यह दो अलग-अलग मंदिर है और यह दो अलग-अलग वाटरफाल है तो दोस्तों इसमें कंप्यूजिंग नहीं होना है आप लोग को दोनों जगा आप जैसे आप लोग गरिया बंदाते हो तो दोनों जगा आप लोग को घुम के जाना है और दोनों जगा को मैं आप इखा रहों वैसी ही है और उससे ही ज़्यादा खुब सुलत है जैसे सामने से आप लोग देखें और तो और ज़्यादा खुब लगेगा कि भेजह को पेंटिंग हो रहे हैं नौराथती चल रहा लगता है नय सल में नय सल जैसे आएन तो आपन दोसो ठन करें में हाँ लोग बहुत जयादा विजिट करते हैं लोग कि अब धिकल अभी मैं सूबहों के ठन कर दिन तो बहुत लोग नहीं नहीं आये भीर नहीं लगी हैं बांकि यहांपर बहुत जद भीर रहती हैं एप से में तो देख लेज ये यहां पर समान खाने पीने का समान मिल जाएगा आप लोग को और जो ज़र रहता है मंदिर के पास वह आप लोग को मिल जाएगा है यहां पे देख लीजए handler आ Teachers जीन दे जो समान रहता है माला रहता है और बेग है बच्चों को खिलावना है यह सब आप लोग को यहां पर मिल दैगा तो आप लोग को तानाच य। बहूंत ही कुषर जगह है। दोससों यह taty जो रोड़ है मनें पिछे साय से आया हूं और यह जो रोड़ सामने दीख रही है जो से हम लोग जा रहे हैं यह दोस्तों रायपूर से होते हुए आती है रायपूर से होते हुए जो रोड है वो आती है और यह गेट है में गेट यही है एक चली में हम लोग पीछे से आ गए हैं लेकिन यहां से भी आप लोग आ सकते हो रायपूर से लगभग 70 किलिम्टर की दूरी पर ये इस्थित है वाटरफाल है उसके साथ साथ मंदीर है दोनों का आप लोग आरा ले सकते हो दर्शन कर सकते हो और यहाँ पर आप लोग चार्ट चार्ट और ये होटल का मज़ा भी ले सकते हो खाने पीने का तो यह waterfall का एक बहुत खुसरत जगह है और 36 का गरिया बंजीला तो यह इस सीथ है और यह अंकल लोग हैं मैं लोग से पूछ रहा हूं कि रैपूर से किता किलिम्टर हैं यह लोग बता रहे हैं 70 किलिम्टर है तो चलते हैं पिछे साइट आप लोग को फिर से दिखाते हैं क्या है और क्योंकि अभी मंदीर का आप लोग दर्सन नहीं किया है तो चलते हैं दोस्तों आप लोग को दिखाते हैं मंदीर का दर्सन कराते हैं तो चलते हैं दोस्तों देखो पिंटिंग हो रही है और यहां पर हवान होगा मतलब हुआ यहां पर हवान किया जाता है दोस्तों और पिछे साइट का है नजारा जो है पिछे साइट का और चलते हैं यहां पर हवान होता है किया जाता है हवान और आगे चलते हैं दोस्तों पेंटेंटेंटेंग का तैयारी फूल यहां पर चल र के टो दूसर कुंड है एक इस नानकुंड है और ये मंदीर उपर में जहां पर हम लोग जाना है और ये वाटरफाल है यह 吃 लते हैं एक लोग दिखाते हैं मंदीर का भी दर्सन कर आते हैं दोसो आज उसे विशेज दिन है और ठन का दिन है तो दोस्तों नहाने का तो अभी क्या है दर्स बजगे है तो धूप आ गई है तो नहाने का मन कर रहा है तो दोस्तों मैं आप लोगो मंदिर दिखा देता हूं तो पहले मंदिर चल देते हैं उसके बाद आप मैं यहाँ पर नहा लूँगा बैसे मैं घर से नहा के आया हूँ लेकिन यहाँ नहने कम जो मज़ा है वो मैं देना चाता हूँ तो पहले आप लोग को मैं यहाँ पर दर्शन करा देता हूं उसके बाद जाम बनाने के लिए यह कुबेज भगवान है और यहाँ पर जो मा है वो है देख लिजे यहाँ पर दर्शन कर लिजे जैमा घटारानी आप सभी का मनो कामना पूर्णा करें और यह दोस्तों उपार साइट का है यहीं से जो है वो जहरना निच्छे 40 फिर निच्छे गिरती है तो देख लिजे और यह मंदिर है आगे चलते हैं क्या है मंदिर इसको देखते हैं और यह अनपूर्णा माता मंदिर है देख लिजे दर्शन कर लिजे उपर का है यह देख लिजे यहां पर कंडेजे भी हैं बगल में स्वई हुए हैं तो दोस्तों वीडियो कैसे लगी कमेंट बाक्स में जरूर बताना और यह दोस्तों आप लोग दर्शन के लिए जरूर यहां पर आईएगा कितना खुब्सूरत है और बहुत ही ज्यादा खुब्सूरत है 36 गर का एक गर्या बंजिले का घटादानी माता मंदीर तो दोस्तों एक बार जरूर आएगा और कमेंट बाक्स में कमेंट जरूर कीजेगा कि कैसा लगा यह वीडियो और यह कैसा लगा यह जगा तो दोस्तों यह जगा है वो उसके बारे में जरूर बतान है वीडियो तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक नए जगा के साथ तब तक लिए जय जोहार जय छत्युजगार जय हिन जय भारत